अरे वाह, ये तो बड़ी प्यारी लग रही।
ये इस घर की न्यू मेंबर हरामी बहू, हमारी बहू।
नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya के आठ दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे। तो Shahid Kapoor और kriti sanon स्टार Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya के पहले दिन के अगर इंडिया से कलेक्शन देखा जाए तो छः करोड़ सत्तर लाख के साथ शुरुआत की थी। इसके बाद दूसरे दिन यानी कि सैटरडे का कलेक्शन देखा जाए जिसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला क्योंकि सैटरडे भी था और यहाँ पे पब्लिक रिएक्शन और मूवी रिएक्शन काफ़ी अच्छा आया था, इस कारण से ग्रोथ देखने को मिला और नौ करोड़ पैंसठ लाख की कमाई की। उसके बाद तीसरे दिन यानी कि संडे का कलेक्शन दस करोड़ पचहत्तर लाख रहा था। उसके बाद यहाँ पे चौथे दिन का कलेक्शन यहाँ पे तीन करोड़ पैंसठ लाख रहा क्योंकि वर्किंग डे स्टार्ट हो चुका था, इस कारण से डाउन तो होना ही था। उसके बाद पाँचवें दिन का कलेक्शन यहाँ पे तीन करोड़ पचासी लाख रहा। उसके बाद छठे दिन का कलेक्शन में फिर से ग्रोथ देखने को मिला क्योंकि इस दिन वैलेंटाइन डे था, इस कारण से यहाँ पे काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला इस फिल्म में और छः करोड़ पचहत्तर लाख की कमाई की। उसके बाद सातवें दिन का कलेक्शन यानी कि कल का कलेक्शन देखा जाए तो तीन करोड़ पच्चीस लाख की कमाई की। वहीं अगर आज का कलेक्शन देखा जाए तो आज शुक्रवार है और आज और भी दो फिल्में रिलीज होने वाली है, इस कारण से यहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉप देखने को मिल सकता है और तीन करोड़ के आसपास कमाई आज करने वाली है। अगर आज तीन करोड़ की कमाई कर रही है तो टोटल आठ दिनों में इंडिया से नेट कलेक्शन हो जाता सैंतालीस करोड़ साठ लाख। अगर इंडिया ग्रॉस कलेक्शन पर नज़र डाले तो यहाँ पे साठ करोड़ की कमाई कर चुकी है। अगर ओवरसीज से भी देखा जाए तो ओवरसीज से काफ़ी अच्छा कलेक्शन कर रही है और तीस करोड़ की कमाई ओवरसीज से भी कर चुकी है। टोटल अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो नब्बे करोड़ की कमाई कर चुकी है, जो कि इसका बजट था चालीस करोड़ से थोड़ा सा ज़्यादा था, तो उसके हिसाब से वर्ल्ड वाइड काफ़ी अच्छा कलेक्शन कर चुकी है और एक हिट मूवी साबित हो चुकी है। तो देखना होगा कि अभी तक आगे कितना कलेक्शन कर पाती है, क्योंकि सुपर हिट होने के लिए अभी इसको वर्ल्ड वाइड करीब करीब डेढ़ सौ करोड़ आराम से कमाना पड़ेगा, तब तो सुपर हिट हो जाएगा और दो सौ टच करती है तो एक ब्लॉकबस्टर मूवी साबित होगी। तो आपको क्या लगता है कि जो कि Shahid Kapoor के Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya हिट होती है, सुपर हिट होती है या ब्लॉकबस्टर होती है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी तरह के अपडेट के साथ। धन्यवाद।